Hello friends, welcome to my channel my little one India. मेरा नाम है महिमा। गर्भावस्था के दौरान एक महिला के शरीर में ढेरों बदलाव आते हैं। इनमें से कुछ बदलाव शारीरिक होते हैं तो कुछ मानसिक। इन दोनों ही स्थिति में होने वाले परिवर्तन कई बार प्रेगनेंसी में हार्मोनल बदलाव के कारण भी हो सकते हैं। इन्हीं परिवर्तनों में से कुछ कारण गर्भावस्था के दौरान मिट्टी खाने की इच्छा पैदा होती है। यदि आप भी गर्भावस्था के दौरान आने वाले इस बदलाव का शिकार हैं तो ज़रा भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं। यह एक आम समस्या है जिसकी चपेट में अधिकांश महिलाएं आ जाती हैं। इस समस्या को वैज्ञानिक भाषा में पिका सिंड्रोम कहा जाता है। थोड़ी सी जागरूकता और जानकारी आपको इस समस्या से निजात दिला सकती है। इस वीडियो में हम बात करेंगे पिका सिंड्रोम होता क्या है, गर्भावस्था के दौरान मिट्टी खाने का मन क्यों होता है और मिट्टी खाने से क्या महिला पे या फिर बच्चे पे कोई इसका बुरा प्रभाव पड़ेगा और इससे छुटकारा कैसे पाया जाए। वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं पिका सिंड्रोम क्या होता है। पिका सिंड्रोम एक ऐसी समस्या है जिसमें किसी विशेष चीज़ को खाने की प्रबल इच्छा होती है। बता दें, यहाँ विशेष चीज़ का अर्थ किसी खाने योग्य वस्तु से लगाया जा सकता है और नहीं भी। इसे बेहतर ढंग से समझने के लिए कह सकते हैं कि अचार, आइसक्रीम, बर्फ को खाने की तीव्र इच्छा पिका सिंड्रोम के ही लक्षण है। लेकिन इस स्थिति में इच्छा ऐसे पदार्थों के प्रति प्रबल होती है जो खाने योग्य है, इसलिए इसके शरीर पर कोई खास दुष्परिणाम नहीं पड़ते। लेकिन जब यही खाने की प्रबल इच्छा ऐसे पदार्थों के प्रति बढ़ जाती है जो खाने योग्य बिल्कुल भी नहीं, जैसे चाक, खड़िया, मिट्टी, राख, कच्चा चावल, ऐसी स्थिति में गर्भवती के लिए समस्याएं बढ़ जाती हैं और इसके दुष्परिणाम भविष्य में मां और बच्चे दोनों के लिए घातक सिद्ध हो सकते हैं। अब बात करते हैं गर्भावस्था के दौरान मिट्टी खाने का मन क्यों होता है। गर्भावस्था के दौरान मिट्टी खाने का मन क्यों होता है या पिका सिंड्रोम होने के पीछे की मूल वजह क्या है, इस बारे में अभी शोधकर्ताओं को कोई ठोस परिणाम हासिल नहीं हुआ है। कई विशेषज्ञों का इस संबंध में अपना अलग-अलग मत है। कुछ के मुताबिक पोषक तत्वों की कमी के कारण गर्भवती महिला के मन में मिट्टी खाने की तीव्र इच्छा पनपती है। वहीं कुछ का मानना है कि यह एक मानसिक विकार है। लेकिन दोनों ही मतों पर अभी तक कोई ठोस परिणाम हासिल नहीं हुए हैं। अभी इस पर और भी शोध किए जाने की आवश्यकता है। इसके अलावा भी कई संभावित कारण हैं जिन्हें मिट्टी खाने की आदत से जोड़कर देखा गया है। जैसे गर्भवती महिलाओं को लगता है कि यह विशेष बीमारी में मददगार साबित हो सकता है। पोषण संबंधी कमियों को दूर करने के लिए मिट्टी खाने की तीव्र इच्छा होना, आयरन की कमी के कारण गर्भवती महिलाओं में मिट्टी खाने की इच्छा पैदा होना, बहुत सी महिलाओं को गर्भावस्था के दौरान मिट्टी का स्वाद काफ़ी लुभावना लगने लगता है। यहाँ तक कि कई लोगों को इसकी गंध बहुत लुभाती है, इसलिए वह मिट्टी को खाने के लिए खुद को रोक नहीं पाते। आगे हम इस वीडियो में बात करते हैं मिट्टी खाने से माँ और बच्चे पर पड़ने वाले कुछ दुष्प्रभावों के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं गर्भवती को होने वाले नुकसान के बारे में। सबसे पहला नुकसान होता है दांतों में चोट। ऐसा माना जाता है कि मिट्टी में धातु के कुछ अंश और पत्थर के छोटे टुकड़े पाए जाते हैं। मिट्टी को चबाने के दौरान उसमें पाए जाने वाले या धातु या पत्थर के अंश दांतों को नुकसान पहुंचा सकते हैं। कब्ज की शिकायत। मिट्टी में कुछ ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो हमारे शरीर की पाचन प्रक्रिया को प्रभावित कर देते हैं। इस कारण मिट्टी का निरंतर सेवन पाचन प्रक्रिया को अत्यधिक नुकसान पहुंचा सकता है। आंतों में रुकावट। मनुष्य का पाचन तंत्र मिट्टी को पचाने के लिए नहीं बना है, इसलिए इसका लगातार सेवन आंतों की कार्य क्षमता को प्रभावित करता है। इससे पेट में दर्द भी हो सकता है, साथ ही आंतों में रुकावट भी पैदा होती है, जो भविष्य में बड़ी समस्या का कारण बन सकता है। कुपोषण। मिट्टी खाने से गर्भवती को कुपोषण की समस्या हो सकती है। कारण यह है कि मिट्टी खाने से पाचन क्रिया प्रभावित होती है, इस वजह से गर्भवती को भूख का एहसास नहीं होता। वहीं मिट्टी भोजन में मौजूद विटामिन्स, मिनरल्स जैसे जरूरी पोषक तत्वों के अवशोषण को भी बाधित कर सकती है, जो गर्भावस्था के समय एक महिला को मिलने चाहिए। फलस्वरूप मिट्टी खाने के कारण महिला को उचित पोषक तत्व नहीं मिल पाते और वह कुपोषण का शिकार हो सकती है। अब बात करते हैं गर्भ में पल रहे शिशु पर पड़ने वाले कुछ प्रभाव के बारे में। समय पूर्व प्रसव। मिट्टी खाने से समय पूर्व प्रसव की आशंका बढ़ जाती है, जिससे बच्चे की जान को खतरा हो सकता है। प्रसव के दौरान मृत्यु। मिट्टी खाने से उसमें पाए जाने वाले सीसा जैसे विषैले पदार्थों के कारण कुपोषण का असर गर्भ में पल रहे बच्चे पर भी पड़ सकता है। इस कारण प्रसव के दौरान बच्चे की जान जाने का भी खतरा बढ़ जाता है। कुपोषण। जैसा कि आपको इस वीडियो में पहले बताया जा चुका है कि मिट्टी खाने से गर्भवती कुपोषण का शिकार हो सकती है। इस कारण बच्चे में भी कुपोषण की समस्या देखी जा सकती है। फलस्वरूप जन्म के दौरान बच्चे का वजन सामान्य से बहुत कम भी हो सकता है। चिड़चिड़ापन। गर्भावस्था के दौरान उचित पोषक तत्व न मिल पाने के कारण बच्चे में चिड़चिड़ापन जैसे विकार भी देखने को मिल सकते हैं। सिर सामान्य से छोटा। विशेषज्ञों के मुताबिक मिट्टी खाने के कारण बच्चे का आकार अविकसित रह सकता है। इस कारण बच्चे के सिर की परिधि सामान्य के मुकाबले काफ़ी कम हो सकती है।
ध्यान देने वाली बात यह है कि गर्भवती महिला और होने वाले बच्चे में मिट्टी खाने के कारण देखे जाने वाले सभी प्रभाव अलग-अलग स्थितियों में अलग-अलग हो सकते हैं। अब बात करते हैं गर्भावस्था के दौरान मिट्टी खाने की समस्या से छुटकारा कैसे पाया जाए। गर्भावस्था के दौरान मिट्टी खाना कोई बहुत गंभीर समस्या नहीं, लेकिन समय रहते इसके प्रति सावधानी बरतनी अति आवश्यक है, नहीं तो भविष्य में इसके संभावित परिणाम अत्यधिक कष्टदायी साबित हो सकते हैं। कुछ बिंदुओं की सहायता से हम यह समझने की कोशिश करेंगे कि इस समस्या से छुटकारा कैसे पाया जा सकता है। जैसे कि डॉक्टर से परामर्श लें। गर्भावस्था के दौरान मिट्टी खाने की आदत है तो सबसे पहले डॉक्टर से संपर्क करें। डॉक्टर जांच के माध्यम से यह जानने की कोशिश करेंगे कि कौन से तत्व हैं जिनकी कमी से आपको ये दिक्कत आ रही है। वह जांच के माध्यम से तय करेंगे कि आयरन, जिंक जैसे पोषक तत्वों की कमी इस विकार का कारण तो नहीं। साथ ही वह एनीमिया संबंधी जांच भी करा सकते हैं। अगर इनमें से कोई एक भी संभावित कारण नजर आता है तो डॉक्टर पहले उस कारण को ठीक करने की कोशिश करेंगे। मुमकिन है कि यह उपाय मिट्टी खाने की प्रवृत्ति को खत्म करने में सहायक सिद्ध हो। सेकेंड पॉइंट है, व्यवहार पर नज़र रखें। मिट्टी खाने की आदत वाली गर्भवती महिलाओं के व्यवहार पर नज़र बनाए रखें। यह जानने की कोशिश करें कि उन्हें मिट्टी खाने की तीव्र इच्छा कब और किस वक्त होती है। सही वक्त जानने के बाद उस वक्त गर्भवती का खास ध्यान रखें, उन्हें मिट्टी ना खाने दें। थर्ड पॉइंट है माइल्ड एवर्जन थेरेपी का प्रयोग। मिट्टी खाने की आदत को दूर करने के लिए माइल्ड एवर्जन थेरेपी का प्रयोग लाभकारी सिद्ध हो सकता है। बता दें, यह एक मनोवैज्ञानिक ट्रीटमेंट है। इस थेरेपी में रोगी का ध्यान हटाने की कोशिश की जाती है। मिट्टी खाने की तीव्र इच्छा होने के वक्त गर्भवती को किसी अन्य काम में उलझाएं या ऐसी बातें करें जिसमें उसकी पहले से रुचि ज़्यादा हो। ऐसा करने से मिट्टी खाने की समस्या से छुटकारा पाया जा सकता है। फोर्थ पॉइंट ये है, सामान्य भोजन के लिए प्रेरित करना। मिट्टी खाने की आदत छुड़ाने के लिए बेहतर होगा कि रोगी को सामान्य भोजन के प्रति प्रेरित किया जाए। मिट्टी खाने की तीव्र इच्छा के समय को ध्यान में रखते हुए रोगी को मन चाहे भोजन के संपर्क में लाएं। वहीं इसके लिए बिना शुगर वाले च्युइंगम का भी प्रयोग किया जा सकता है। आप चाहें तो मन परिवर्तन करने के लिए सौंफ और सूखा नारियल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फिफ्थ पॉइंट, सामान्य भोजन के लिए पुरस्कृत करना। अगर गर्भवती में मिट्टी खाने का कारण मानसिक विकार है तो इसके लिए आप उन्हें इनाम के जरिए इस आदत से दूर करने की कोशिश कर सकते हैं। ऐसा करने से धीरे-धीरे मिट्टी खाने की आदत छूट जाएगी।
अब बात करते हैं गर्भावस्था के दौरान मिट्टी के अलावा अन्य पिका क्रेविंग क्या है। गर्भावस्था के दौरान अन्य पिका क्रेविंग का अर्थ है मिट्टी के अलावा अन्य गैर खाद्य पदार्थों को खाने की तीव्र इच्छा का उभरना, जैसे कि चिकनी मिट्टी, बर्फ, रंग, रेत, चारकोल, राख, कागज, चॉक, कपड़ा, बेबी पाउडर, अंडे का छिलका, कच्चा चावल। आशा करती हूँ मिट्टी के अलावा आपको अन्य पिका क्रेविंग की जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मिल गई होगी। अगर आप में भी मिट्टी या कुछ असामान्य चीज़ें खाने की तीव्र इच्छा पनपती है तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इस वीडियो में दी गई जानकारी को आप आजमा सकती हैं। आशा करते हैं कि पिका सिंड्रोम से जूझ रही सभी महिलाओं के लिए यह वीडियो अत्यधिक लाभकारी साबित होगी। ये वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन ऑन करें ताकि आपको ऐसे ही अच्छे-अच्छे वीडियोस मिल सके।